Hi guys and welcome back to my channel Prachi's diary. तो बस मैं यहाँ पे जा रही हूँ बनाने बेड़ई रोटी। तो मैंने उसके लिए यहाँ पे दाल भिगोई थी, यह उड़, उड़द की छिलके वाली दाल। अगर आपके पास धुली दाल हो तो आप धुली दाल ले सकते हो, मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने ये छिलके वाली दाल डाली है। मैंने यहाँ पे दाल को तीन चार घंटे के लिए भिगो दी थी और कुछ दाल मैंने दही बड़े बनाने के लिए भी डाली थी। जो मैंने Bedai Roti बनाने के लिए जो दाल डाली थी उड़द की दाल, उसमें मैंने एक या दो मुट्ठी चने की दाल ऐड कर दी थी। और एक तरफ ये मैंने जो dahibada की प्रिपरेशन करते हैं, मैं यहाँ पे उसकी प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो बस मैंने यहाँ पे दाल में डाला है थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा इसको गीला नहीं करना है। और बस उसके बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। और इस तरीके से मैंने एकदम स्मूथ वो जो है इसकी दाल पीसी है। और आपको एक तरफ ही चलाना है, दोनों साइड में चलाना, नहीं तो जो इसका जो दाल का जो थोड़ा एक फ्लफ़ी टाइप की होती है तो वो जो है फिर नहीं रह जाएगी। तो कोशिश करिए कि इसको एक तरफ ही चलाना है। फिर ये दूसरी तरफ मैंने ले ली है Bedai Roti के लिए, ये इसकी दाल की प्रिपरेशन करने के लिए। तो यहाँ पे भी बस वही चना की दाल है, उड़द की दाल और इसमें थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग। और इसको भी बस थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा एक मोटा मोटा ददरा ददरा जो होता है टेक्सचर उस तर, उस तरीके से पीस लीजिए, क्योंकि इसको हमें बाद में थोड़ा सा फ्राई करना है। अगर थोड़ा आपका पानी ज़्यादा हो भी जाता है तो फ्राई करने में सही हो जाएगा, बट इसको जो है पीसना थोड़ा मोटा मोटा है। मैंने इस तरीके से ये देखो पीसा है। तो ये आ, करने लगी मैं एक तरफ दही बड़े की प्रिपरेशन और इसमें मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा नमक और यहाँ पे डालूँगी मैं अदरक, या तो ग्रेट करके डाल दो कद्दूकस करके, या तो फिर वो जो है कट करके डाल दो। तो मैंने यहाँ पे अदरक के छोटे छोटे पीस वो जो है कट करके डाले हैं। इससे एक अलग तरीके का वो जो है फ्लेवर आता है। अगर पहले आपने नहीं डाला है तो एक बार ट्राई करके आप ज़रूर देखो, हो सकता है किसी को पसंद आए किसी को ना आए, बट हाँ ठीक लगता है। तो बस इसके बाद में मैंने दाल को जो है एक ही राउंड में जो है घुमाया है, क्योंकि इससे ना थोड़ा जो उसका जो फूला फूला फ्लफ़ी टेक्सचर होता है वो आ जाता है। इससे दही बड़े हमारे अच्छे फूल जाएंगे अच्छे से करने से। तो बस इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है दही, ये बनाना है हम लोगों को दही बड़ा का दही तैयार करना है। तो यहाँ पे मैंने दही को ये मथनी से ऐसे चलाकर एकदम स्मूथ कर लिया है। फिर उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मिर्च डाल दो, आप पिसी मिर्च डाल दो या थोड़ा सा खड़ी खड़ी हो वो भी चलेगी। और यहाँ पे नमक नहीं डालना है, नहीं तो जो दही बड़े का जो दही है वो एकदम खट्टा हो जाएगा। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है कढ़ाई में ऑयल और उसके बाद जो हम लोगों ने दाल का जो मटेरियल तैयार किया था वो यहाँ पे धीमे धीमे बड़े जो है इस तरीके से इनके बनाएँगे। तो ये मीडियम फ्ले फ्लेम पे ही जो है इनको बनाएँ, नहीं तो आप हाई फ्लेम पे करोगे तो ऊपर ऊपर पक जाएँगे लेकिन अंदर से अच्छे से नहीं पक पाएँगे। तो मैंने यहाँ पे ये मीडियम फ्लेम में ही बनाया है इनको और ये इनको धीमे धीमे पकने दो। बस फिर जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएँ तो उसके बाद मैंने यहाँ पे गुनगुना वो लिया है पानी और उसके बाद आप इनको डाल लो। तो ये थोड़ा सा जो है सॉफ्ट वो जो है बनेंगे। बस धीमे धीमे आप इनको दही में जो है ट्रांसफ़र करते जाइए। तो बस इस तरीके से ये हमारा तैयार हो गया दही बड़ा। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे जो है तैयार की है Bedai Roti का जो अंदर का मटेरियल है स्टफिंग वो। तो मैंने यहाँ पे लिया है जीरा और हींग, ये डाली है थोड़ी सी लाल मिर्च। और यहाँ पे ऐड करना है आपको थोड़ा सा हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। धनिया पाउडर दो तीन चम्मच यहाँ पे ऐड कर दो और थोड़ा सा जो है लाल मिर्च डाल दो। और फिर उसके बाद जो है डाल दो दाल जो हम लोगों ने बना के रखी थी, जो हम लोगों ने पीसी थी। तो बस और इसको फिर धीमे धीमे जो है आराम आराम से इसको फ्राई करो। और इसके बाद यहाँ पे आप जो है नमक भी डाल दो और धनिया ऑप्शनल है, अगर आपके पास धनिया पत्ती है तो डाल देना, नहीं है तो कोई बात नहीं। बस फिर इसको आप धीमे धीमे जो है चलाते जाइए, ये थोड़ा सा टाइम लेगी लेकिन पंद्रह मिनट में, दस पंद्रह मिनट में ये कुछ आपको इस तरह के, इस तरीके से दिखेगी। इसका पानी सारा जो है चला जाएगा और धीमे धीमे ये आपको एकदम फ्राई इस तरीके से दिखेगी। फिर मैंने दही बड़े में जो है बड़े जो दही था उसको फ्राई नहीं किया था, तो मैंने यहाँ पे जीरा और हींग डालकर जो दही बड़े हैं उसमें जो है ये वो लगाया है तड़का। तो आप पहले ही लगा दीजिए जब आप दही की प्रिपरेशन करिए, मैंने उस टाइम पे नहीं जो है लगाया था, तो आप उसी टाइम पर लगा दो तो ज़्यादा सही है। तो बस ये तैयार हो गया हमारा दही बड़ा। और एक तरफ ये हमारी Bedai Roti में खाने के लिए बनानी है हमको arbi sabji। तो एक तरफ हमारी ये उसकी स्टफिंग तैयार हो गई और दूसरी तरफ हमारी जो है सब्जी मैंने अरबी को बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो ये मैंने बनाई के Bedai Roti के साथ में मैंने बनाई थी, इसको पूरन पोली बोलते हैं, ये हमारे मीठी बेड़ई करके बोलते हैं, जो बनती है चने की दाल से और चीनी पका के जो उसका मिक्सचर तैयार किया जाता है। मैं कभी अगर बनाऊंगी आगे तो वीडियो में ज़रूर शेयर करूंगी। तो बस ये मैं बनाने जा रही हूँ arbi sabji। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है, फिर उसके बाद अजवाइन डाली, हरी मिर्च डाल दिया, हल्दी डाली और ये दो तीन चम्मच इसमें धनिया ज़्यादा डालना है, लाल मिर्च डालनी है और फिर ये अरबी डाल दी सारी। और फिर इसके बाद आराम आराम से इसको पकने देना। इसको बस मैंने मीडियम से भी थोड़ा कम फ्लेम में ही रखा है क्योंकि ये अंदर से अच्छे से पक जाएंगी। फिर इसके बाद मैंने ऊपर ऊपर ये डाला है थोड़ा सा नमक और ये थोड़ी थोड़ी हल्दी डाली और थोड़ा सा इसके ऊपर आपको लाल पिसी मिर्च हो तो वो थोड़ा सा ऐड कर देनी है, तो ये देखने में भी अच्छी लगेगी।
और खाने में भी अच्छी लगती है। तो ये जब एक तरफ़ पलट जाएगी तो फिर उसको दूसरी तरफ़ भी हम लोग यही नमक डाल देंगे और धनिया डाल देंगे, मिर्चा डाल देंगे और धीमे धीमे पकाएँगे तो हमारी सब्ज़ी बन के हो जाएगी तैयार अरबी की सब्ज़ी। तो बस फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे जो स्टफिंग तैयार की थी बड़ाई रोटी की तो मैं यहाँ पे वो बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे रखे हैं दो तवा क्योंकि इसे आराम आराम से सेकना है एकदम मीडियम फ्लेम से भी थोड़ा कम फ्लेम पे तो ये अंदर से अच्छी पकेगी। तो बस मैंने आप जो है एक लोई लीजिए जैसे हम लोग पराठा भरते हैं और ये दाल की ये इस तरीके से लोई टाइप की बना के रख लीजिए और जैसे हम लोग आलू के पराठा भरते हैं ना, बस भर के आपको उसी तरह ये रोटी की तरह सेकनी है। जैसे रोटी तवे में एक या दो बार ऐसे पलट दीजिए और फिर इनको बिल्कुल एकदम लो फ्लेम में आराम आराम से इनको सेकना है क्योंकि ये अंदर से पक जाए। तो बस मैंने यहाँ यहाँ पे ये मैंने बना ली है बड़ई रोटी और इनको आप कैसरोल में घी लगाकर एक के ऊपर एक ऐसे रखते जाइए तो ये खाने में काफ़ी जो है अच्छी लगती हैं। जो इनकी महक आती है वो बड़ी सौंधी सौंधी सी आती है और खाने में भी टेस्टी लगती हैं। तो बस ये आपको भर के इस तरीके से ऐसे बेलना है और एक एक करके आराम आराम से सेंक लेना है। तो बस फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे इसके साथ में खाने के लिए arbi sabji थी और ये आ, मैंने काटे थे थोड़े से आम और ये जो आ, मैंने बनाए थे dahibada मैंने इनको कटोरी में निकाल के इनके ऊपर डाला है थोड़ा सा फ्राई धनिया आपको भूननी है खड़ी धनिया और खड़ा जीरा और इनको हल्का सा फ्राई करके जो है पीस लेना है। फिर उसी का जो है मसाला मैंने इसके ऊपर डाला है ये थोड़ा सा लाल मिर्च ऊपर से और ये हल्दी जीरा का मिक्सचर मैंने डाला है और ये थोड़ा सा नमक, काला नमक या सफ़ेद नमक जो भी आप पसंद करते हो। तो इस तरीके से आपके जो है dahibada खाने में बड़े लगेंगे टेस्टी। तो बस ये हो गया आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तब तक।